हेलो दोस्तों स्वागत है आप सब का आपके अपनी यूट्यूब चैनल के दी क्लासिस में आज के इस वीडियो सेशन में हम चाचा करेंगे सेल से रिलेटेड कुछ प्रीबियस येर क्यूशन को जो की AI PMT और NEET के एकजाम में पहले पूछे जा चुके हैं तो इससे रिलेटेड हम देखेंगे इसमें जो सबसे पहला क्यूशन पूछा जा रहा है ये फिगर बेस्ट है इसमें हमें फिगर को identify करना है कि कौन सा जो option है वो फिगर के basis पे सबसे correct मैच करेगा तो जो इसमें A, B, C, D है ये सब किसे represent कर रहे हैं इसी से related ये question है इसमें करा identify the component leveled A, B, C, D in the diagram below the list first to seven given along with तो एक से 7 तक जो भी सिरी दी गई है उसके basis पे हमें इनको identify करना है कि जो code A, B, C, D है ये किसे represent कर रहा है तो यहाँ पे जो A है, A rough endoplasmic reticulum को represent करेगा जबकि यहाँ पे जो B होगा, यहाँ पे B जो है, वो smooth endoplasmic reticulum को represent कर रहा है जबकि C जो है, वो nucleus को represent कर रहा है अगर यहाँ पे हम option number D को देखेंगे, तो जो option number D है, ये represent कर रहा है इसके membrane को तो इस आधार पे अगर हम इसमें correct match करें तो A वाला जो होगा option वो सबसे correct हो जाएगा और जो D होगा D में cytoplasm है तो ध्यान देजे जो D है D यहाँ पे जो match करेगा वो cytoplasm को match करेगा तो इसमें देखे जो पांचवे नंबर पे है यहाँ पे wrap endoplasmic reticulum वो match कर रहा है तो A जो point नंबर component नंबर पांच है उससे correct match कर रहा है B अगर आप देखेंगे तो B वाला जो option है वो component 4 से smooth endoplasmic reticulum से correct match कर रहा है जैसा कि अभी मैंने बताया इसके अलामा जो option number C है यहाँ पे आप देखेंगे तो C जो है वो एट्थ मतब निकुलेस से correct match कर रहा है तो यहाँ पे C आलड़ी निकुलेस को represent कर रहा था जबकि option number जो D है यह D वाला जो point है वो आलड़ी represent करेगा किसे cytoplasm को तो यहाँ पे third है cytoplasm तो इस तरह से इसका जो पहला answer होगा इस question का वो सबसे correct answer हो जाएगा option number first question number 2 है इसमें पूछा गया है membrane bound organelles are absent in मतब कौन सा ऐसा membrane bound organ है जो absent होता है organelles absent होता है तो saccharomyces, clemidomonas, streptococcus या फिर plasmodium तो इस question का जो correct answer हो जाएगा वो हो जाएगा streptococcus तो streptococcus जो होता है वो membrane bound organelles नहीं होता है इसके लाब question number third है which one of the following has it on DNA ऐसा कौन सा इन में से है जिन के पास खुद का DNA होता है तो इसमें mitochondria के पास खुद का DNA होता है यही option सबसे correct हो जाएगा dictyosome, paroxysome, lysosome के पास खुद का DNA नहीं होता है question number four है इसमें पूछा जा रहा है the main arena of various type of activities of cell तो जो कोसिका होती है उसका सबसे important बेभिने तरह की activities होती है arena cell के अंदर तो वो क्या है plasma membrane है, mitochondria है, cytoplasm है या फिर इसका nucleus होता है तो इसका जो correct answer होगा वो हो जाएगा cytoplasm तो जो cytoplasm होता है, cytoplasm के अंदर देखा गया है कि different तरह की activity होती है किसी भी cell के अंदर जो cytoplasm होता है उसमें different तरह की activity को देखा गया है, consider किया गया है question number, question number यहाँ पे 5 है 5 में पूछा जा रहा है the plasma membrane consists mainly of plasma membrane के अंदर क्या मुख्य रूप से पाया जाता है तो जो पहला option है, इसमें कह रहा है phospholipid होगा, embedded in protein bilayer इसके अलमा second option है protein embedded in phospholipid bilayer और option number जो third है इसमें कह रहा है third option में protein embedded in polymer of glucose molecule और option number जो D है, उसमें कह रहा है protein embedded in carbohydrate bilayer तो जो पांचमें का जो correct answer हो जाएगा यहाँ पे क्यूप्शन को एक बार हम फिर से देखते हैं इसमें जो पूछा गया था वो plasma membrane consists of mainly तो plasma membrane मुख रूप से किससे बनी होती है तो आपको यह बताया गया है कि जो plasma membrane होती है उसमें protein होती है और phospholipid होगा तो इसका जो correct answer हो जाएगा वो afton number भी इसका सबसे correct answer है इसके अलावा question number 6 को हम देखेंगे जो की figure based question है इसमें figure के अंदर हमें ABC को identify करना है जो किसे represent करेंगे तो इसमें अगर हम देखेंगे तो जो afton number यहाँ पर जो a है sorry जो code है यहाँ पर a है वो represent करेंगा क्रिस्टी को यह membrane को represent करेंगा तो इसमें afton से match करेंगे तो ज़्यादा बहतर रहेगा क्योंकि figure में उतना ज़्यादा clear colored diagram तो है नहीं तो यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो जो afton number a है जो b वाला afton होगा यह सबसे correct हो जाएगा कि b जो है वो inner membrane को represent करेंगा इसके अलमा यह infolding called kristi इसमें जो kristi होती है kristi वाले part को हम लोग already b c represent करते हैं तो जो b वाला है वो kristi का formation कर रहा है बाकि के जो code है वो correct match नहीं कर रहे है question number 7 है इसमें पूछा जा रहा है in mitochondria protons accumulate in the mitochondria के अंदर जो proton होते है वो accumulate किसके अंदर होते हैं तो इसमें अगर आप देखेंगे तो outer membrane के अंदर होंगे inner membrane के होंगे अंदर होंगे या फिर inter membrane के space के अंदर होंगे या matrix के अंदर होते हैं तो जो mitochondria के अंदर proton होता है वो accumulate करता है किसके अंदर inter membrane space के अंदर ये accumulate करता है तो इसका option number C सबसे correct answer हो जाएगा किसन number 8 है इसमें पूछा जा रहा है which one of the following is not considered as a part of the endomembrane system इनमें से कौन सा endomembrane system का part नहीं है तो ये जो इसमें पहला option है इसमें कह रहा है गौलगी complex नहीं है पराक्सिसोम नहीं है या फिर बैक्योल या फिर option number D में दिया गया है लाइसोसोम तो इसमें अगर हम तो इसका जो सबसे correct answer हो जाएगा वो option number B होगा पराक्सिसोम पराक्सिसोम जो होता है वो endomembrane system नहीं होता है बाकी के जो part होते हैं वो endomembrane system के अंदर considered किये जाते हैं किप्सन number 9 है इसमें पूछा जा रहा है which one of the following is not an example of eukaryotes इनमें से कौन सा eukaryotes का example नहीं है इनमें से कौन सा eukaryotes का example नहीं है तो यहाँ पे ध्यान देजे इस्क्रैसिया कोलाई, E. coli जो होता है यह already किसका example है यह prokaryote का example है और इसके अलामा eukaryotes मतब इनमें से कौन eukaryote नहीं है तो eukaryote नहीं है तो आप ध्यान देंगे यहाँ पे eukaryotic nature का होता है paramecium cardatum eukaryotic हो तो यह तीनो eukaryotic होते हैं केवल इसमें जो पहला आपसन है इसक्रैसिया कोलाई, E. coli यह prokaryotic होता है तो इस आधार पे इसका जो correct answer है वो आपसन नमबर 1 हो जाएगा क्योंकि इसमें पूछा गया था कौन सा eukaryote नहीं है तो इसक्रैसिया कोलाई, e. coli यह prokaryotic होता है त इसमें पूछा गया है इन यू बैक्टिरिया, cellular component that resemble eukaryotic cells तो जो बैक्टिरिया होता है यू बैक्टिरिया इसके अंदर जो cellular component होता है वो cellular component eukaryotes के अंदर मतब किसका formation करता है या किससे बना होता है निकलियस से, राइबोसोन से, सेल्वाल से या फिर प्लाज्मा मेंब्रेन से मिलकर बना होगा त option number D हो जाएगा प्लाज्मा मेंब्रेन तो जो यू बैक्टिरिया होते हैं यू बैक्टिरिया के अंदर जितने भी cell के component होते हैं यू करियाटिक cell के component होते हैं वो प्लाज्मा मेंब्रेन से बने होते हैं तो यू बैक्टिरिया के अंदर का जो component होगा वो किससे बना होगा प इसमें पूछा गया है, peptide synthesis inside a cell takes place, जो peptide का synthesis होता है, वो कोसिका के अंदर किसके द्वारा होगा, mitochondria के द्वारा, chromoplast के द्वारा, ribosome के द्वारा, या फिर chromoplast के द्वारा होगा, तो इसका जो correct answer होगा, वो आपसा number C हो जाएगा, ribosome, तो ribosome जो होता है, वो क्या करेगा, क peptide की synthesis करता है, खास करके protein की synthesis करता है, तो protein अलेडी peptide से बनी होते हैं, अब इसके बाद हम लोग question number 13 को discuss करेंगे, इसमें पुछा गया, which one of the following cellular part is correctly described, इनमें से कौन सा जो भाग है, वो correctly described किया गया है, इसमें हम बारी-बारी से एक-एक आपसन को चेक करेंगे, और देखें कि सबसे correct कौन सा match कर रहा है, तो इसमें पहला option दिया गया है, centriole cyto-effective RNA synthesis, तो यह incorrect है, centriole RNA का synthesis नहीं करेगा, second option है, ribosome, doge, chromoplast, are larger, 80S, while doge, in cytoplasm, are smaller, 70S, तो यह जो chloroplast होता है, ribosome होता है, इसमें 70S, 80S तो होता है, लेकिन chloroplast के अंदर 80S और cytoplasm के अंदर 70S, ऐसा को condition नहीं है, ठीक है, lysosome जो होगा, lysosome में दिया गया है, lysosome optically active at pH 8.5, तो यह basic nature है, lysosome acidic nature होता है, तो यह भी incorrect है, तो जाहिर सी बात है, अभी इसका last option बच रहा है, यही सबसे correct हो जाएगा, फिलाल पढ़ लेते हैं, thyle quiet, इसमें दिया गया है, flattened membrane sag forming the grana of cloloplast, तो यही सबसे correct answer है, option number D, इसके बाद question number next है, 14 है, इसमें पुछा गया है, which one of the following structure is organal, within an organal, मतब इन में से कौन सा, को सिकांग है, के अंदर का को सिकांग है, तो अगर इसमें हम discuss करेंगे, तो paroxysome होगा, endoplasmic reticulum होगा, mesosome होगा, या फिर ribosome होगा, तो आपने ध्यान दिया कि जो mitochondria बगर होते हैं, उसके अंदर भी खुद का ribosome होता है, DNA होता है, तो जो ribosome होते हैं, वो cell organal के अंदर भी पाये जाते हैं, इस वज़े से इने organals within organal कहते हैं, तो इसका correct answer number D हो जाएगा, इसके लामा 15 में पुछा गया है, ribosomal mRNA actively synthesized in, ribosomal RNA का synthesis किसके अंदर होग तो lysosome के अंदर होगा, nucleus के अंदर होगा, nucleoplasm के अंदर होगा, या फिर ribosome के अंदर होगा, तो जो ribosomal RNA की synthesis होती है, यह खास करके देखी गई है, कि यह nucleolus के अंदर होती है, तो nucleolus जो होता है, वो correctly RNA की synthesis करता है, और यही RNA बाद में protein का formation करेगा, question number 16 है, इसमें correct answer हमें देखना है, ribosome से related कौन सा answer correct है, तो इसको हम बारी बारी से read करके फिर consider करेंगे कि इसका सबसे correct answer कौन सा हो जाएगा, तिसमें पहला option कह रहा है, the prokaryatic ribosome are 80S, तो यह बिल्कुल गलत है, तो prokaryatic 70S होता है, question number B है, these are composed of ribonucleic acid and protein, तो ribosome जो होते हैं, वो ribonucleic acid और protein से बने होते हैं, यह इसका correct answer है, इसके लावाँ C में कह रहा है, these are the found only in eukaryates, यह के वल्यूकरियाट में होते हैं, ऐसा नहीं है, यह दोनों में होते हैं, option number D है, these are self-splacing in trance of some RNA, यह भी इसका incorrect है, तो ऐसा नहीं होता है, तो इसका जो option number C है, यह सबसे correct answer हो जाएगा, sorry, option number C नहीं, option number B इसका correct होगा, तो जो भी मैंने बताया था, तो इसका जो correct answer होगा, वो option number B होगा, कि यह किस से ribonucleic acid और protein से मिलकर बनी होते हैं, इसके अलावा question number 17 में है, इसमें पुछा गया है, nuclear membrane is absent in, इनमें से किस में nuclear membrane नहीं पाई जाती है, क्या यह penicillium में नहीं होगी, एगरिकस के अंदर नहीं होगी, वालवाक्स के अंदर नहीं होगी, या फिर नास्टाक के अंदर नहीं पाई जाती है, तो जो nuclear membrane होती है nuclear membrane absent होती है नास्टाक के अंदर nuclear membrane नहीं होती है बाकी के अंदर nuclear membrane present होती है ठीक है तो नास्टाक के अंदर absent होगी बाकी के अंदर present होगी क्यूशन नमबर 18 है select the correct statement of the following regarding cell membrane cell membrane से related कौन सी statement इसे हमें consider करना है तो पहले जो statement है इसमें पहले statement में कहा गया है sodium यन्य sodium ion and potassium ion move across the cell membrane by passive transport तो ऐसा नहीं है यह फिलाल plant physiology से भी related क्यूशन है तो यह incorrect है जो sodium और potassium membrane होती है वो cell membrane से passive transport के थो move करके active transport के थो move करती है protein makes up 60-70% of the cell membrane protein 70-70% cell membrane से बनी होती है यह भी incorrect answer है इसके लावा option number C में कह रहा है lipids are arranged in a bilayer with polar head towards the inner part यह भी इसका incorrect answer है इसका सबसे correct answer D हो जाएगा fluid mojacic model cell membrane पाच प्रपोज बाइ सिंगल अर निकोलसन यह इसका सबसे correct answer है क्योंकि यही statement बिलकुल correct match कर रही है question number 19 है a major site of synthesis of lipid मतब इन में से कौन सा lipid का synthesis करेगा क्या RER करेगा RER करेगा symplast या फिर nucleoplasm के अंदर होगा तो ध्यान दीजे यहाँ पे जो lipid की synthesis होती है lipid की synthesis देखी गई है कि YCR के द्वारा होती है तो जो इसमें उठ हिंडो plasmic reticulum होगा वही क्या करेगा YCR की synthesis करने में important role play करेगा इसके बाद question number 20 है पूछा गया है इसमें the galgi complex plays a major role galgi complex जो होता है वो major role play करता है किस process के अंदर मतब कि कौन सा option इसमे सबसे correct match करेगा तो इसमें अगर हम देखेंगे तो जो galgi body होता है उसमें कौन सा role play करेगा तो इसमें पहला statement कर रहा है in trapping the light transforming it into chemical energy तो ये incorrect answer है इसका दूसरा है in digestive protein and carbohydrates ये भी इसका मतब ये digestive protein और carbohydrate में होगा ये भी गलत है इसके अबाद C है age energy transforming organelles ये भी incorrect है क्योंकि galgi complex major role जो play करेगा फिलाल होते हैं ये option लेकिन इसमें अगर हम option number D देखेंगे in post translational modification of protein and glyco citations of lipid ये इसका सबसे correct answer हो जाएगा तो option number D इसका सबसे right answer हो जाएगा इसके बाद हम discuss करेंगे question number 21 को जो की figure based question है और इसमें अल्यडी figure में कौन सा part क्या represent कर रहा है ये पहले से दे रखा है तो पूछा क्या गया है ये भी देख लेते हैं इसमें which one of the following organelle in the figure correctly matched इनमें से कौन सा जो organelle है वो correctly match करता है तो यहां पर ध्यान दीजे जो निकलियस है ये सबसे correct match कर रहा है बाकि यहां पर लिखा गया है राफिंडो प्लाज्मी क्रेटिकूलम तो फिलाल ये ठीक है लेकिन आप देखेंगे तो यहां पर जो एरो लगा है वो बीच में है त तो ये बी option भी correct लग रहा है क्योंकि इस पर आल्लेडी ribosome दिख रहे हैं तो ये दो option तो correct match कर रहे हैं लेकिन यहां पर गौलगी apparatus लिखा है तो ये थोड़ा सा कम match कर रहा है तो इस हिसाब से देखते हैं कौन सा answer इसका सबसे correct match कर रहा है तो इसमें अगर आप देखेंग तो हम नीचे देखते हैं option को तो पहला option इसमें दिया गया है wrap endoplasmic reticulum और formation of glycoproteins तो ये इसका incorrect है ऐसा कुछ नहीं है इसके लावा जो B है गौलगी apparatus protein synthesis करती है ऐसा भी नहीं है C वाला option कहा रहा है गौलगी apparatus formation of glycoproteins ये भी incorrect answer है option नमबर जो D है इसमें कहा रहा है wrap endoplasmic reticulum protein synthesis तो ध्यान दिजे कि जो wrap endoplasmic reticulum है वाल रेडी protein की synthesis करती है तो ये इसका सबसे correct answer हो जाएगा ठीक है इसके लावा question नमबर हम 22 को discuss करेंगे तो इसमें पुछा गया है which structure perform the function of mitochondria in bacteria तो जो bacteria होता है उसके अंदर mitochondria के जैसा कौन सा cell organelle है जो just mitochondria के जैसा काम करता है तो nucleide करेगा ribosome करेगा cell wall या फिर mesosome तो ध्यान दीजे जो bacteria की cell होती है उसमें जो उसकी cell membrane होती है वो invaginate करके mesosome का formation करती है और ये जो mesosome होता है वो बिलकुल mitochondria के जैसा ही work करता है क्योंकि ये prokaryates होते हैं तो इनके अंदर ATP वगरे का जो storage होगा वो mesosome के अंदर होगा तो इसके बाद question number 23 है 23 में पूछा जा रहा है the solid linear cytoskeleton element having a diameter of 6 nanometer and made up of a single type of monomer or known as तो इसमें जो solid linear cytoskeleton होता है जो कि 6 nanometer के आसपास होता है वो single type का है उसे हम किस नाम से जानते हैं microtubule बोलेंगे, micro filament बोलेंगे, intermediate filament बोलेंगे या फिर laminence बोलेंगे तो इनका इसमें से देखेंगे कौन सा option इसका सबसे correct होगा तीसे हम लोग नाम देते हैं micro filament तो जो solid linear cytoskeleton होते हैं जिसकी जो width होती है, मोटाई होती है वो करीब diameter 6 nanometer के आसपास होती है तो वो micro filament हो जाते हैं इसके बाद question number 24 है, इसमें match करना है हमें जो पहले कालम को हमें दूसरे कालम से correct match करके इसका सही answer टिक करना है कि कौन सा जो option है वो सबसे correct match करेगा तो इस figure, इस total question के अंदर अगर हम देखेंगे, तो कौन सा इसमें correct match कर रहा है तो इसमें पहला option जो है यहाँ पे आप ध्यान दीचे, A जो है, A match करना चाहिए, यहाँ पे centriol है तो A की जो matching है वो basal body से होनी चाहिए तो centriol जो है वो basal body से correct match कर रहा है इसके अलावाद जो chlorophyll होता है, chlorophyll जो होगा, वो B वाले option से थैले quiet के अंदर पाया जाता है, या थैले quiet के अंदर chlorophyll होते हैं, क्रिस्टी जो होता है, क्रिस्टी अल्रेडी in folding होती है माइट्रो कांटिया के अंदर, तो इस हिसाफ से देखे कौन सा answer match कर रहा है, इसमें अगर आप देखेंगे तो option number जो A है वो 3 में correct match कर रहा है, तो इसका last वाला option भी already match करेगा, जो ribogyme होते हैं, ribogyme अब nucleic acid होते हैं, तो इसका पहला option ही सबसे correct हो जाएगा, तो इसमें पहला option सबसे correct match करेगा, तो ध्यान देजिए जो matching व कर पाएंगे, अगर 2 से जादा अगर हमें 3 clear है, तो और भी अच्छे बात है, 4 clear है, तो सुनपे सुहागा है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, तो हमें जादा तर option को correct करने में आसानी होती है, इसके अलावा question number 25 है, पुछा जा रहा है, the motile bacteria are able to move by, जो motile bacteria होते हैं, वो होते हैं, movement के लिए, phimbrey के थो, phlegyla के थो, cilia के थो, या फिर phili के थो, तो जो motile bacteria होते हैं, motile bacteria के अंदर जो moment होता है, वो phlegyla के द्वारा होता है, तो bacteria में आपने देखा होगा कि इस तरह से phlegyla होते हैं, जिनके द्वारा ये क्या करेगा, movement करेगा, इसके अलावा question number 26 पूछा जा रहा है the chromosome in which the centromere is situated close to one end r जो chromosome होता है उसके एक end per centromere के एक end पर क्या मतब situated होगा कौन सा भाग उसके close end पर पाया जाता है तो इसमें metacentric होगा, acrocentric होगा, telocentric होगा या भी submetacentric होगा तो इसमें अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे पूछा गया था कि centromere जो होगा, वो chromosome के किस end पर होता है तो chromosome में generally जो यहाँ पर भाग होगा, तो इसमें अगर हम देखेंगे जो acrocentric वाला पार्ट होता है एक्रो सेंट्रिक वाले पार्ट में जो सेंट्रो मियर होता है वो उसकी एक इंड पर होता है मतब बिल्कुल किनारे पर होता है तो जैसे ये वाला भाग है तो यहाँ पर सेंट्रो मियर रहेगा जिसे हम लोग क्या नाम देंगे एक्रो सेंट्रिक बोल देते हैं इसके अलमा 27 है, इसमें पुछा जा रहा है, nuclear envelope is derivative of nuclear, जो envelope होती है, वो किस चीज़ से बनी होती है, smooth endoplasmic reticulum से, membrane of Golgi complex से, micro tubule से, या फिर rough endoplasmic reticulum के थुरू बनी होती है, जिसमें अगर हम देखेंगे, तो जो nuclear envelope होती है, वो rough endoplasmic reticulum का derivative होता है, तो nuclear envelope पे rough endoplasmic reticulum present होते हैं, रफ endoplasmic reticulum के थुरू ही nuclear envelope का formation होता है, बाकि smooth endoplasmic reticulum भी होगा, लेकिन यहाप है nuclear envelope derivative, nuclear envelope के द्वारा बनता है, तो rough endoplasmic reticulum पे जो होगा ribosome होगा, जिसके द्वारा protein का formation होता है, जो कि अल्रेडी endoplasmic reticulum के derivative के थुरू ही बनते हैं, तो देखे, इसमें दोनों options है है, यहाँ भी यहाँ भी, लेकिन यहाँ पे smooth endoplasmic reticulum से अल्रेडी इस पे कोई दूसरा cell organelle नहीं है, क्योंकि इस endoplasmic reticulum तो अल्रेडी एक cell organelle है, लेकिन यहाँ पे जो rough endoplasmic reticulum है, rough endoplasmic reticulum के अंदर अल्रेडी ribosome होते हैं, जो कि protein बनाते हैं, तो इस आधार पे इसका जो option number T होगा, वो सबसे correct हो जाएगा, question number 28 है, इसमें पूछा गया है, the structure that formed, that the stacking of organized flattened membrane is in the chloroplast, जो chloroplast होगा, उसके अंदर चपटा सा भाग क्या कहलाता है, क्रिस्टी बोलेंगे, ग्रैना बोलेंगे, स्ट्रोमा लैमली बोलेंगे, या फिर स्ट्रोमा बोलेंगे, तो यहाँ पर ध्यान दीजे, जो इसका सबसे correct answer होना चाहिए, वो होगा ग्रैना, तो ग्रैना जो होता है, वो ऐसे coin-like structure सिक्के जैसी सनचना होती है, और सिक्का अल्रेडी कैसा होता है, चैप्टा होता है, स्ट्रोमा लैमली अल्रेडी जैसे दो ग्रैना होंगे, इनके बीच में यह जो joint place होता है, इसे स्ट्रोमा लैमली बोलते हैं, और जो liquid भाग होता है, उसे अल्रेडी हम लोग नाम देते हैं, स्ट्रोमा, तो इस तरह स से इसका जो correct answer होगा वो ग्रैना हो जाएगा आपसर नमबर भी इसका सबसे correct answer हो जाएगा किपसर नमबर 29 है पूछा गया है इसमें select the correct matching of the following इसमें से answer correct match कर रहा है तो अगर इसमें हम देखेंगे बारी-बारी से एक को चिक करेंगे तो इसमें जो सबसे पहला आपसर दिया गया है smooth endoplasmic reticulum oxidation of phospholipid ये गलत है ऐसा नहीं करता है ये second option है smooth endoplasmic reticulum synthesize the lipid तो ये सही है smooth endoplasmic reticulum lipid का formation करता है तीसरी को देख लेते हैं rough endoplasmic reticulum synthesize the glycogen तो ये नहीं होता है ऐसा कुछ और rough endoplasmic reticulum oxidation of fatty acid ये भी इसका incorrect answer है तो इसका जो option number B होगा वो सबसे correct है कि जो smooth endoplasmic reticulum होते हैं वो lipid का formation करते हैं question number 30 है 30 में पूछा गया है true nucleus is absent जो bixit nucleus होता है या सच मुझ का जो nucleus होता है वो किस के अंदर absent होता है enabina के अंदर mukar के अंदर voucher area के अंदर या फिर wall box के अंदर इन में से किस के अंदर जो will develop type का nucleus होगा या तो true nucleus होगा वो किस के अंदर absent होगा तो इसमें अगर हम देखेंगे तो जो enabina होता है enabina के अंदर जो की एकलगी है एना भीना इसके अंदर जो nucleus होता है वो completely developed नहीं होता है बाकी के अंदर जो nucleus देखा गया है वो completely developed होता है इसके लावा 31 में पूछा गया है which one of the following is not an inclusion body found in prokaryotes इन में से कौन सा inclusion body नहीं है जो की prokaryote के अंदर पाया जाता है तो phosphate granule है sinophysian granule है glycogen granule है या फिर polysome है तो इसमें अगर हम देखेंगे जिसका जो सबसे correct answer हो जाएगा वो हो जाएगा polysome polysome के अंदर जो होगा जो की एक prokaryote है इसमें किसी भी तरह की inclusion body absent होती है इसके अलावा 32 है पूछा गया इसमें DNA is not present in इन में से किस के अंदर DNA नहीं पाया जाएगा chloroplast के अंदर होता है ribosome के अंदर नहीं होता है nucleus के अंदर भी DNA होता है mitochondria में भी होगा इसमें नहीं पूछा गया था तो ribosome के अंदर जो DNA है वो नहीं पाया जाएगा किप्सन नमबर 33 है 33 में पूछा गया है यहाँ पर which are the following are not membrane bound इन में से किस के पास membrane नहीं होती है ठीक है ribosome के पास नहीं होती है mesosome के पास already membrane होती है vacuoles के पास already membrane नहीं होती है तो इसमें अगर हम देखेंगे 33 का जो सबसे correct answer होगा वो आपस नमबर यह हो जाएगा बाकी इन तीनों के पास membrane होती है ribosome के पास membrane नहीं होती है यह membrane less cell organelle होता है इसके बाद किप्सन नमबर 34 है 34 में पूछा जा रहा है which the following structure is not found in prokaryotic cell इनमें से कौन सा prokaryotic cell के अंदर structure absent होगा ribosome, mesosome, plasma membrane या फे nuclear envelope तो जो prokaryotic cell होती है prokaryotic cell के अंदर अगर हम देखेंगे तो इनमें खास करके nuclear envelope absent होता है तो nuclear envelope तो इसका answer number जो D होगा वो सबसे correct answer हो जाएगा क्योंकि जब इसमें nucleus ही नहीं रहेगा तो nuclear envelope रहने का कोई तुखी नहीं बनता है इसके बाद 35 है पूछा जा रहा है the structure that helps some bacteria to attach to rock R OR करके है अथवा host cell R ठीक है तो इसमें जो bacteria होगा bacteria के अंदर कौन सा structure है जो attachment में help करता है फिंबरी पार्ट, mesosome पार्ट, hold fast या फिर graduate पार्ट होगा तो इसका जो correct answer हो जाएगा वो option number A हो जाएगा जो bacteria के अंदर फिंबरी पार्ट होता है फिंबरी पार्ट है किसी host से चिपकने में या फिर attach करने में important role play करता है इसके बाद हम लोग question number 36 को discuss करेंगे 36 में हमें identify करना है कि कौन सा इसमें से correct match कर रहा है column first में से second से कौन correct match कर रहा है इसमें जो देखेंगे तो इसमें जो पहला option है इसमें दिया गया है thyle acquired जो होगा वो disk saved सैक होते हैं गौलगी apparatus की तो ये वैसे तो correct लग रहा है बाकी का भी देख लेते हैं क्रिस्टी जो है वो condensed structure है DNA के अंदर तो ये mitochondria के अंदर होता है तो ये गलत हो जाएगा क्रिस्टी जो है वो flat membrane सैकिन stroma के अंदर होती है तो ये भी गलत हो जाएगा और जो chromatic होगा वो in folding mitochondria होता है ये भी गलत है तो chromatic ऐसा कोई chromatin जो होता है वो already nucleus के अंदर होता है तो इसका जो पहला option है वो सबसे correct हो जाएगा इसके बाद यहाँ पे sorry तो ये हमें इस basis पे इसे match कराना था तो यहाँ पे आप दिहान देंगे इसमें देखेंगे तो जो पहला option है यहाँ पे first वाला A वाला जो होगा वो तीसरे से match करेगा A वाला यहाँ पे तीसरे से match कर रहा है तो A वाला thylec quiet जो होगा वो flat membranus second inis troma यह हाँ यह correct है इसके अलावा जो second वाला option होगा second वाले option को देखेंगे तो जो B वाला है B वाला लेडी चौथे से match करना चाहिए तो देखिए match कर रहा है तो यहाँ पे B वाला जो क्रिस्टी है in folding up mitochondria इसमें A से B को पहले match कराना है तो यह वाला match किया किस से पहला वाला जो है थाले quiet जो होता है वो flat structure है यह तीसरे से तो मेरे ख्याल से इसमें जो पहला option है वो correct match कर रहा है तो इसमें पहला option ही correct हो जाएगा क्योंकि पहला दूसरा दो match कर गया तो बाकि तीसरा भी देख लेते हैं जो C है option number C है C वाला जो option है यहाँ पे दिया गया है कि जो यहाँ पे जो C है C में देखते हैं C में पहला तो C का यहाँ पे पहला देखिए sister नी जो होती है वो disc shape होता है गॉलकी के अंदर हाँ यह correct match कर रहा तो इसका option number A सबसे correct answer हो जाएगा थोड़ा समिस match हो गया था तो यहाँ पे जो पहला option होगा यही सबसे correct answer हो जाएगा तो देखे इसमें थोड़ा page को लेके दिक्कत आ जाती है जब कोई question दो page में होता है तो यहाँ पे मुझे लगा पहला ही option है तो यह ज़्यादा correct है इसका पहला option सबसे correct हो जाएगा question number 37 है 37 में पूछा गया है cellular organelles with membrane R जो cellular organelles होते हैं उनके पास membrane होती है तो इसमें chromosome, ribosome and endoplasmic reticulum होता है इसके लाबाएं endoplasmic reticulum ribosome और nuclei होता है lysosome, golgi apparatus और mitochondria होगा, nuclei होगा ribosome या फिर mitochondria होगा तो 37 का जो correct answer हो जाएगा वो option number C हो जाएगा तो यहाँ पे जो cellular organelles होते हैं उनके पास membrane होती है lysosome, golgi, apparatus और mitochondria इन सभी के पास अल्रेड़ी क्या होती है इनके पास membrane पाई जाती है इसके अलामा next question हम लोग discuss करेंगे 38 को mitochondria and chloroplast R जो mitochondria और chloroplast होते हैं वो semi autonomous organelles होते हैं या फिर इनके अंदर दिया गया है formed by the division of pre-existing organelles and the contingent DNA better like protein synthesis machinery इसके अलामा अब इसमें हमें match करना है तो which one of the following option is correct मतब उपरोग्त दोनों में से कौन सा सबसे correct answer हो जाएगा तो यहाँ पे 38 में देखेंगे तो पहला option कह रहा है both first and second are correct क्या दोनों सही है तो नहीं दोनों चीज़ें सही नहीं है तो mitochondria semi autonomous organelles है यह बात सही है पर जो दूसरा है कि जो farm division pre-existing organelles contain DNA but like protein synthesis machinery तो यह दूसरा option इसका incorrect लग रहा है इसके अलामा option number B है second true है first false है यह तो सिधे-सिधे गलत हो गया C है first is true और second is false तो यह इसका correct है जिसमें जो option number C है यह सबसे correct answer हो जाएगा इसके बाद हम लोग question number 39 को discuss करेंगे 39 में कह रहा है microtubules are the constituent of microtubule इनमें से किसका constituent से किसका component है तो 39 में अगर देखेंगे तो इसका जो सबसे पहला option दिया गया है cilia, flagella and paroxysome का तो यह incorrect है दूसरा है spindle fiber centriole and cilia का है तो यह भी इसका क्या हो जाएगा यह वैसे correct लग रहा है इसके लावा तीसरा देख लेखते है centriole का spindle का fiber और chromatin का तो यह इसका incorrect है और D वाला है centrosome, nucleosome and centriole का तो यह भी incorrect है तो यहाँ पर ध्यान देजे जो option number B हो जाएगा option number B इसका सबसे correct answer होगा कि जो micro-tibule होती है उसके अंदर spindle fiber होते है centriole होता है और cilia होता है यह तीनों चीजे इसके अंदर present होती है किपिशन number 40 है एक complex ribosome attached to a single extended RNA is known as मतब जो ribosome होता है वो attached होता है single extended RNA से और उसे हम लोग क्या नाम देते हैं पाली सोम बोलते हैं पाली मर बोलते हैं पाली फेटाइट बोलते हैं या फिर ओका जाके fragment बोलते हैं तो किपिशन number 40 का जो सबसे पहला option है पाली सोम यही सबसे correct हो जाएगा कि जो single standard RNA होते हैं उन्हें हम लोग पाली सोम नाम देते हैं 41 है 41 में पुछा जारा which one of the following cell organelle is enclosed by the single membrane इनमें से कौन सा cell organelle है जो single membrane से enclosed होता है घिरा होता है माइटो कंडिय होगा chloroplast होगा lysosome यह फिर nucleae होगा तो अगर इसमें हम देखेंगे तो जो lysosome होता है वो single layer से covered cell organelle होता है ठीक है इसके बाद किप्शन number 42 है 42 में पुछा जा रहा है water soluble pigment found in plant cell vacuoles are जो water soluble pigment होते है plant cell किसी plant cell के अंदर होंगे genthofil के अंदर chlorophyll के अंदर karotinoide के अंदर या फिर antho cyanine के अंदर तो जो plant cell होते है plant cell के अंदर वो होता है anthocyanine क्या होता है anthocyanine जो होता है वो water soluble pigment है जो कि plant cell के अंदर प्रिजिंट होता है 43 है select the mismatch इनमें से कौन सा सही match नहीं कर रहा है इसे हमें select करना है तो यहाँ पे हम देखेंगे सबसे पहला option large central vacuoles large central vacuoles यह animal के अंदर होती है तो यह ऐसा नहीं है तो यह plants के अंदर होनी चाहिए ठीक है? तो यह incorrect option है पहला इसका option जो है वो incorrect है दूसरा है prostis eukaryat होते हैं सही बात है यह proto joa phylum के है और proto joa सभी क्या होते है eukaryat होते है इसके लमा है methanogens prokaryat होते है methanogen bacteria है और bacteria already prokaryat है तो यह भी इसका सही answer है और D option है gas vacuoles green bacteria के अंदर होगी तो यह भी इसका correct answer है तो इसमें mismatch कहा था मतलब कौन सा गलत है तो already पहला वाला गलत है इस वज़े से पहला आप सनहीं इसका correct answer हो जाएगा question number 44 है 44 में पूछा जा रहा है select the wrong statement मतब हमें इसमें से गलत statement को select करना है तो कौन सी statement गलत है पहली statement को पढ़ते है pilli and fembri are mainly involved in menthali of bacteria तो यह incorrect है मतब यह phimbri और पिली जो होते हैं वो mainly involved होते है menthali bacteria ऐसा नहीं है B है cyanobacteria like flagellated cell cyanobacteria के पास flagellated cell होती है ऐसा नहीं होता है option number C है michael plasma is a well-less micro-organized michael plasma काफी छोटे micro-organized होते हैं तो यह एक तरह की cell है micro-organized नहीं होगा philalia bacteria से related है और option number D है वो कहरा है bacteria cell wall is made up of peptido glycan तो bacteria के जो cell wall होती है वो peptido glycan के द्वारा बनी होती है तो यह option सही है तो यहाँ पे ध्यान दीजिए थोड़ा सा हमें देखना है wrong statement तो wrong statement इसमें जो पहली है वो अलड़ी गलती statement है बाकी की जो तीन statement है कि cyanobacteria के पास lag नहीं होता है flatted cells नहीं पाई जाती है mycoplasma एक तरह से छोटा जीव है यह भी सही है बाकी option भी सही है तो इसमें incorrect option पहला है और इसमें wrong statement ही पूछा गया था तो इसमें इसका पहला answer सबसे correct हो जाएगा आज का जो अंतिम question होगा उसके बाद हम लोग NCRT का एक्जामपलर देखेंगे अगले वीडियो के अंदर तो आज का अंतिम जो question है इसमें पूछा गया है a cell organelle containing hydrolytic enzyme मतब ऐसी कौन सी cell organelle होती है जिसके अंदर hydrolytic enzyme पाए जाते है क्या वो microsome है, ribosome है, mesosome है या फिर lysosome है तो जो lysosome होता है lysosome के अंदर ही hydrolytic enzyme पाए जाते है तो आज के लिए बस इतना है बाके next video में हम लोग NCRT के exemplar को भी solve करेंगे धन्यवाद